फाइनली मोटोरोला कंपनी ने अपना एक और नया स्मार्टफोन moto g85 को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ सैमसंग का popular smartphone Samsung Galaxy F34 5G। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को लेने का मन बना रहे हो, कंफ्यूज हो कि कौन सा स्मार्टफोन लेना सही रहेगा, तो आज की इस कंपैरिजन वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। जिस तरह इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में 1500 रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के F34 5G में सैमसंग का एक्सिनोस 1280 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ moto g85 में Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को moto g85 में थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वहीं इन दोनों स्मार्टफोन की अगर antutu score की बात करी जाए तो एक तरफ moto g85 का जो antutu score निकल के आता है 4,74,000 निकल के आता है, वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F34 5G का जो antutu score निकल के आता है 4,55,000 निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के GFX score यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ गैलेक्सी के F34 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 2700 निकल के आता है, वही दूसरी तरफ moto g85 का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो 3100 निकल के आता है। स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ गैलेक्सी के F34 5G में 6.5 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, पर डिस्प्ले आप लोगों को फ्लैट देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले में पांच होल देखने को नहीं मिलता। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ moto g85 में 6.67 इंच की full HD plus P OLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले पांच होल देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले आप लोगों को कर्व देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि डिस्प्ले वाइज तो बेटर हो जाता है मोटो का g85। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो अपने अपने प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में एक्सीलेंट OIS वाला कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। एक तरफ गैलेक्सी के F34 5G में बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 8+2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ LED flash light के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और फोन के बैक कैमरे से 4K video आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ moto g85 के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का लाइट 600 का सेंसर देखने को मिल जाता है, बाकी का दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ LED फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को मिल जाता है, पर फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते, सिर्फ फुल HD वीडियो ही रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो उसमें तो क्लियर विनर निकल के आता है मोटो का G85, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F34 5G में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ गैलेक्सी के F34 5G में NFC का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि मोटो के G85 में NFC का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। ऑडियो जैक की अगर बात करी जाए तो गैलेक्सी के F34 5G में 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। moto G85 में 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। वही एक तरफ मोटो के G85 में स्टीरियो स्पीकर के साथ साथ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के F34 5G में स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता और डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो एक तरफ गैलेक्सी के F34 5G में 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 25 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दू-, वही दूसरी तरफ moto G85 में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 33 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी सिक्योरिटी फीचर के लिए एक तरफ गैलेक्सी के F34 5G में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ moto G85 में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइस में 1500 रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग भी कम से कम प्राइस में एक अच्छा 5G स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो गैलेक्सी का F34 5G भी अपने प्राइस से बेस्ट है। पर अगर आप लोग एक कर्व डिस्प्ले वाला ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो, स्मार्टफोन से गेमिंग इतनी ज़्यादा नहीं करते, तो आप लोगों को मोटो के G85 की तरफ जाना चाहिए।